नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel maths world पे। दोस्तों आज हम लोग Lucent samanya vigyan का लेक्चर नंबर 25 डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है, जिसमें हम लोग आज बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है आज का प्लवन यानी flotation, ठीक है दोस्तों। और आज के वीडियो का मुख्य बिंदु यानी आज के वीडियो का आकर्षण क्या है वो मैं आपको अभी बताता हूं। तो दोस्तों आज का फर्स्ट टॉपिक रहेगा उत्प्लावन बल, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपको उत्प्लावन बल से सभी exam में क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएंगे। और आज का सेकेंड टॉपिक रहेगा आर्कमिडीज का सिद्धांत। उत्प्लावन बल के उत्प्लावन बल से संबंधित आर्किमिडीज ने जो सिद्धांत दिया था उसके बारे में भी हम लोग देखेंगे आज। और प्लवन थर्ड टॉपिक रहेगा आज का प्लवन। और चौथा नंबर टॉपिक रहेगा हाइड्रोमीटर, ठीक है दोस्तों, हाइड्रोमीटर। और पांचवा नंबर टॉपिक है आज का तैरने के क्या क्या नियम है। और दोस्तों अगर आप हमारे बारे में नहीं जानते हैं तो मैं आपको बता दूं कि मेरा नाम है नीरज सिंह और मैं अभी स्टेशन मास्टर के पद पर वेस्टर्न रेलवे में कार्यरत हूं। और दोस्तों मैं मैथमेटिक्स और साइंस यूट्यूब पर पढ़ाता हूं, ठीक है दोस्तों। तो चलिए बढ़ते हैं, देखते हैं आज का सेशन। दोस्तों कल के सेशन में हम लोगों ने द्रव का पहला गुण के बारे में पढ़ा था। द्रव के कुछ गुण होते हैं जिसमें प्रथम गुण जो था उसके बारे में हम लोगों ने देखा था कल, और वो गुण था दाब यानी pressure. तो कल हम लोगों ने pressure पढ़ा था और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं द्रव का दूसरा गुण जो कि है प्लवन यानी flotation, ठीक है। तो इसमें क्या कह रहा है कि द्रव का द्रव का उत्क्षेप उत्क्षेप या उत्प्लावन बल, ठीक है दोस्तों। उत्क्षेप को क्या बोलते हैं? उत्प्लावन बल बोलते हैं। तो द्रव का उत्प्लावन बल क्या होता है, यानी अपथ्रस्ट और buoyant force of a liquid. तो दोस्तों जब कोई ठोस वस्तु द्रव में डुबाई जाती है, जब कोई ठोस वस्तु, मान लेते हैं कोई द्रव है, ये ये द्रव इसमें मान लेते जल भरा हुआ है, ठीक है। अब इसमें कोई ठोस वस्तु ला करके डुबाते हैं, ये ठोस वस्तु है मान लेते हैं। तो जब कोई ठोस वस्तु द्रव में डुबोई जाती है तो उसके भार में कुछ कमी प्रतीत होती है, ठीक है दोस्तों। जब ये ठोस वस्तु को हम इस द्रव में डुबाएंगे तो इसके भार में कुछ कमी प्रतीत होगी, ऐसा होती है, ठीक है दोस्तों, कमी प्रतीत होती है। तो भार में यह आभासी कमी जो होगी वो द्रव द्वारा वस्तु पर ऊपर की ओर लगाए गए बल के कारण होती है, ठीक है। जैसे इस इसका इसका नीचे तरफ भार कितना होगा, mg होगा, और ये इसका भार जो है सो घटा हुआ प्रतीत कब होगा, जब इस पर कोई बल ऊपर की ओर कार्य करेगा, यानी कोई बल जो है नीचे से ऊपर की तरफ धक्का देगा इसको, तो यह इसका भार जो है सो घटा हुआ प्रतीत होगा। तो दोस्तों ऊपर की तरफ जो बल कार्य करता है उसी को क्या बोलते हैं, उत्प्लावन बल, जिसके कारण वस्तु के भार में कमी प्रतीत होती है।
तो आगे क्या कह रहा है, इस बल को क्या कहते हैं, उत्प्लावन बल यानी बुआयंट फोर्स या उत्क्षेप यानी अपथ्रस्ट कहते हैं। ठीक है दोस्तों, जो ऊपर तरफ बल लगता है उसी को क्या बोलते हैं, उत्प्लावन बल कहते हैं। उत्क्षेप वस्तु द्वारा हटाए गए द्रव के गुरुत्व केंद्र पर कार्य करता है। ठीक है दोस्तों, अगर इसको हम लोग ऐसे बनाएं, मान लेते हैं दोस्तों कि ये ये वस्तु जो है सो यहाँ पर आ गया, यानी पहले यहाँ पर क्या था, पहले इस इस जगह पे पहले था पानी, और और गुरुत्व केंद्र वैसा जगह होता है जहां पर संपूर्ण गुरुत्वाकर्षण जो है वो काम करता है, यानी यहाँ पर mg नीचे लग रहा होगा फोर्स, यानी इसका भार mg यहां से नीचे लग रहा है, इसको बोलते हैं गुरुत्व केंद्र। अब वहां पर यह वस्तु आ गया तो वस्तु पर ऊपर की तरफ यहाँ पर बल कार्य करेगा, उत्प्लावन बल। ठीक है दोस्तों, इसी गुरुत्व केंद्र पर वस्तु आ गया। अब अब वस्तु को ये ऊपर की तरफ कार्य करेगा उत्प्लावन बल इसी केंद्र पर। और आगे कह रहा है जिसे, और इस केंद्र को क्या कहते हैं, इस केंद्र को कहते हैं उत्प्लावन केंद्र। ठीक है दोस्तों, सेंटर ऑफ बुएंसी। अब आगे कह रहा है जल के उत्क्षेप का अध्ययन सर्वप्रथम किसने किया था, यानी जल के उत्प्लावन बल का अध्ययन सर्वप्रथम किसने किया था, आर्किमिडीज ने किया था। साइंटिस्ट का नाम है आर्किमिडीज। उन्होंने सबसे पहले उत्प्लावन बल के बारे में अध्ययन किया था और उन्होंने एक सिद्धांत दिया था। ठीक है, उन्होंने एक सिद्धांत दिया था जिसे आर्किमिडीज का सिद्धांत कहते हैं। ठीक है दोस्तों, आपको क्वेश्चन यहां से कहां से आएगा वो आपको मैं बताता हूं अभी। जैसे आपको क्वेश्चन आ सकता है कि उत्प्लावन बल का अध्ययन सर्वप्रथम किसने किया था, तो सर्वप्रथम आर्किमिडीज ने किया था। और आपको दूसरा क्वेश्चन ये आ सकता है कि उत्प्लावन बल किसमें काम करता है, तो आपका आंसर रहेगा द्रव में काम करता है, यानी लिक्विड में। ठीक है दोस्तों, और तीसरा क्वेश्चन आपको ये हो सकता है इसमें कि किसी वस्तु को अगर हम द्रव में डुबाते हैं, किसी भी द्रव में डुबाते हैं, उसकी भार में कमी हुई प्रतीत होती है, यह ऐसा क्यों होता है, तो आपका आंसर रहेगा उत्प्लावन बल के कारण। ठीक है दोस्तों, अब हम लोग देख लेते हैं कि आर्किमिडीज का सिद्धांत क्या है, उन्होंने क्या कहा था। तो दोस्तों आर्किमिडीज साहब ने कहा था कि जब जब कोई वस्तु किसी द्रव में पूरी अथवा आंशिक रूप से डुबाई जाती है, अब जब कोई वस्तु, जैसे कोई द्रव है इसमें भरा हुआ है, ठीक है, अगर कोई वस्तु मान लेते हैं दोस्तों यहाँ तक द्रव भरा हुआ है, तो अगर इसमें कोई वस्तु को पूरी या आंतरिक रूप से आंशिक रूप से डुबाई जाती है, अगर पूरी डुबा दें या आंशिक रूप से डुबाएं, यानी थोड़ा सा डुबाएं और थोड़ा सा बाहर रखें, तो उसके भार में आभासी कमी होती है। ठीक है दोस्तों, हम इसको पूरा डुबाएं या थोड़ा सा डुबा करके रखें, इसके भार में आभासी कमी होगी और भार में यह आभासी कमी वस्तु द्वारा हटाए गए द्रव के भार के बराबर होती है। ठीक है दोस्तों, यानी जितना बड़ा वस्तु है इतना ही बड़ा द्रव को यह हटाएगा यहाँ से। ठीक है, जितना बड़ा वस्तु है उतना ही उतना ही ज्यादा द्रव को हटाएगा यहाँ से। और इस द्रव का हटाए गए द्रव का जो भार है, हटाए गए द्रव का जो भार है, मान लेते हैं ये एम एम द्रव्यमान के द्रव को हटाया तो इसका भार, द्रव्यमान का भार कितना हो जाएगा, एम जी। ठीक है दोस्तों, और तो इस पर उत्प्लावन बल कितना लगेगा, हटाए गए द्रव के भार के बराबर लगेगा, यानी उत्प्लावन बल एम जी जो है सो ऊपर तरफ इसमें लगेगा। ठीक है दोस्तों, और इसमें तो इत, इतना ही द्रव हटा। ठीक है दोस्तों, जितना द्रव हटा उसके द्रव के भार के बराबर ही बल ऊपर तरफ कार्य करता है, यही आर्किमिडीज साहब ने कहा था। ठीक है दोस्तों, अतः इस सिद्धांत के अनुसार हम लोग अब आगे देखते हैं कि सिद्धांत के अनुसार क्या-क्या हो सकता है। एक नंबर पे कह रहा है उस आर्किमिडीज के सिद्धांत के अनुसार एक नंबर पे है, किसी ठोस का आपेक्षिक घनत्व निकालना हो, किसी ठोस का आपेक्षिक घनत्व निकालना हो तो कैसे होता है, ये आपेक्षिक कैसे निकलता है? ठोस का वायु में भार, ठोस का जो वायु में भार होगा उसमें हम भाग दे देंगे जल में ठोस के भार में कमी से। ठीक है दोस्तों, जैसे मान लेते हैं कि ठोस का वायु, अगर ये ठोस है, ठीक है, इसका वायु में भार मान लेते हैं दोस्तों दस न्यूटन है। ठीक है, ठोस का वायु में भार दस न्यूटन है और अब क्या किया, इसको हमने इस द्रव में डुबा दिया। ठीक है, इस द्रव में डुबा दिया, तो अब इस द्रव में ठोस का भार मान लेते हैं दोस्तों आठ न्यूटन हो गया। ठीक है, भार में कमी होगा तो वायु में जो, हवा में जो भार था दस न्यूटन, उससे दो न्यूटन कम हो गया, तो इस ठोस का आपेक्षिक घनत्व कितना होगा? किसी ठोस का आपेक्षिक घनत्व निकालना हो तो ठोस का वायु में भार यानी दस, इसका आपेक्षिक घनत्व कितना हो जाएगा दस, और बट्टा में कितना, जल में ठोस के भार में कमी, कितनी कमी हो रही है, पहले दस था और अब कितना हो गया आठ, यानी दो न्यूटन कम हो रहा है, तो बट्टा दो और दोनों कट जाएगा तो बराबर कितना हो जाएगा पांच। ठीक है दोस्तों, ऐसे आपको exam में न्यूमेरिकल प्रश्न भी आ सकते हैं और न्यूमेरिकल प्रश्न आएंगे तो आपको ये सब डेटा दिया रहेगा, बस आपको यहाँ से ये निकालना रहेगा। और दोस्तों यहाँ से आपको एक नंबर पॉइंट से आपको एक और क्वेश्चन आता है कि किसी ठोस का आपेक्षिक घनत्व का मात्रक क्या होता है, आपेक्षिक घनत्व का मात्रक क्या है? तो दोस्तों यहाँ पर कोई मात्रक इसका नहीं होता है। क्यों नहीं होता है? क्योंकि ऊपर भी भार है, नीचे भी भार है, तो भार भार कट जाएगा, तो यहाँ का कोई मात्रक इसका नहीं होगा। और दो नंबर पे कह रहा है कि किसी द्रव का आपेक्षिक घनत्व, यहाँ पर था ठोस का आपेक्षिक घनत्व और यहाँ पर क्या है, द्रव का आपेक्षिक घनत्व, द्रव का है, तो द्रव में ठोस के भार में कमी, यानी द्रव में ठोस के भार में कमी बट्टा जल में ठोस के भार में कमी, तो इससे निकल जाएगा किसी द्रव का आपेक्षिक घनत्व। और दोस्तों दोनों में भारी कंफ्यूजन रहता है, याद नहीं होता है, तो आपको दोनों को याद रखने का तरीका मैं आपको बताता हूं। दोनों में नीचे का पार्ट सेम रहेगा, ठीक है। जल में ठोस के भार में कमी इसमें भी है और जल में ठोस के भार में कमी इसमें भी है, दोनों में नीचे का सेम है। और अगर आपको ठोस का अपेक्षित घनत्व पूछ रहा है तो आप ठोस का वायु में भार निकालेंगे और द्रव का पूछ रहा है तो द्रव में ठोस के भार में कमी निकालेंगे। ठीक है दोस्तों, तो आपको याद हो जाएगा दोनों आसानी से। आप लोग दो तीन बार इसको देख लेंगे तो आपको आसानी से ये याद हो जाएगा। ठीक है, अब कह रहा है अपेक्षित घनत्व जो है सो एक शुद्ध संख्या है। ठीक है दोस्तों, ये भी भार है, ऊपर भी भार नीचे भी भार, इसमें ऊपर भार नीचे भार, तो अपेक्षित घनत्व एक शुद्ध संख्या है, इसका कोई मात्रक नहीं होता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसका कोई मात्रक नहीं होता है। और दोस्तों आपको पता है कि घनत्व बराबर क्या होता है, द्रव्यमान बट्टा आयतन। तो अपेक्षित घनत्व बराबर होगा वस्तु का घनत्व बट्टा पानी का घनत्व। ठीक है, द्रव घनत्व बराबर होता है द्रव्यमान बट्टा आयतन और अपेक्षित घनत्व बराबर होता है वस्तु का घनत्व बट्टा पानी का घनत्व। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपको यहाँ से भी क्वेश्चन आते हैं। अपेक्षित घनत्व मात्रक पूछ देगा तो इसका कोई मात्रक नहीं होता, इसकी कोई बीमा नहीं होती है, यह अदिश राशि है। और दोस्तों आपको ये फॉर्मूला भी पूछ देता है कभी कभी, आप इस फॉर्मूला को भी ध्यान में रखेंगे। अब दोस्तों हम लोग देखेंगे प्लवन यानी flotation क्या होता है। ठीक है, तो जब कोई वस्तु किसी द्रव में डुबोई जाती है तो उस पर दो बल कार्य करते हैं। एक तो वस्तु का भार जो कि mg होता है नीचे तरफ, और एक होता है उत्प्लावन बल जो ऊपर तरफ लगता है। तो दोस्तों एक नंबर में है कि वस्तु का भार W जो नीचे की ओर, यानी ये W जो है सो नीचे की ओर लग रहा है, और एक दूसरा होता है द्रव का उत्प्रेक्ष यानी उत्प्लावन बल जो है W1 वो ऊपर की तरफ लगता है। ठीक है, किसी भी वस्तु को हम द्रव में डुबाते हैं तो उस पर दो बल कार्य करता है, एक ऊपर के तरफ और एक नीचे के तरफ। तो दोस्तों इनकी तीन अवस्थाएं हो सकती हैं। ठीक है, इनकी तीन अवस्थाएं हो सकती हैं। पहली अवस्था में है कि अगर अगर नीचे वाला भार ऊपर वाले भार से ज्यादा हो जाए, यानी नीचे वाला बल जो है ऊपर वाले बल से ज्यादा हो जाए, यानी ये W जो है सो अगर W1 से ज्यादा हो जाए, ये एक नंबर में है, W बड़ा हो जाए W1 से, तो क्या होगा, नीचे ज्यादा है तो वो नीचे आ जाएगा, तली पे आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो ये नीचे तली में आ जाएगा। और दूसरा कंडीशन क्या है कि जब W1 बराबर W2 हो जाए, ठीक है दोस्तों, जब W1 बराबर W2 हो जाए यानी दोनों बराबर हो जाए तो यह बैलेंस कंडीशन में आ जाएगा। जहां पर हम डुबा करके वस्तु को जहां पर छोड़ देंगे वस्तु वहीं पर रुका रह जाएगा, न ऊपर जाएगा और न नीचे आएगा। ठीक है दोस्तों, तो ये हो गया दो नंबर कंडीशन में जब W बराबर W1 हो जाए। ठीक है, और तीसरे कंडीशन में क्या है कि जब तीसरे में है कि जब W, W जो है सो छोटा हो जाए W1 से, यानी ऊपर वाला बड़ा हो जाए बल और नीचे वाला छोटा हो जाए तो वस्तु क्या हो जाएगा, ऊपर चला आएगा, पानी के सतह पे आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये तीन कंडीशन आपको समझ में आ गया। ठीक है दोस्तों, आपको एक और चीज मैं इंपॉर्टेंट बात बताता हूं। जब आपको ये क्वेश्चन exam में हमेशा आता है कि जब बर्फ पानी में तैरती है तो उसका कितना आयतन पानी के ऊपर रहता है, तो दोस्तों उसका एक बट्टा दस भाग पानी के ऊपर रहता है और नौ बट्टा दस भाग पानी के अंदर रहता है। ठीक है दोस्तों, जब बर्फ पानी में तैरता है तो उसका एक बट्टा दस भाग पानी के ऊपर और नौ बट्टा दस भाग पानी के नीचे रहता है। ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है जो कि आप लोग इसको अच्छे से याद रखेंगे। ठीक है दोस्तों, और इसी जो आर्कमिडीज का जो सिद्धांत है उसी पर उसी से पानी जो मिले हुए अशुद्ध दूध में दुग्ध मापी यानी लैक्टोमीटर को डुबाकर दूध में मिश्रित जल की प्रतिशत मात्रा ज्ञात की जाती है। ठीक है, तो आपको ये भी क्वेश्चन exam में आता है कि लैक्टोमीटर से दूध की शुद्धता किससे मापते हैं, तो हम मापते हैं लैक्टोमीटर से। ठीक है दोस्तों, दूध की शुद्धता किससे मापते हैं, तो लैक्टोमीटर से। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, ये दोनों इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, आप लोग इसको ध्यान में रखेंगे। एक है कि बर्फ, जब बर्फ पानी पे तैरती है तो उसका कितना आयतन पानी के ऊपर रहता है और कितना पानी के नीचे रहता है। तो ऊपर रहता है एक बट्टा दस और नीचे रहता है नौ बट्टा दस। और दूध की शुद्धता किससे मापते हैं, तो हम लोग लैक्टोमीटर, कहीं कहीं पर आपको दूध मापी दिया रहेगा तो आप तो तुरंत आंसर टिक कर देंगे, लेकिन अगर लैक्टोमीटर दिया रहेगा तो आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों। दोस्तों आज के टॉपिक का, आज के वीडियो का लास्ट टॉपिक है हाइड्रोमीटर। हाइड्रोमीटर, ठीक है, तो हाइड्रोमीटर क्या चीज मापने के लिए उपयोग होता है? जैसे मीटर लगे दोस्तों तो ये मापने के लिए उपयोग होगा। क्या चीज मापने के लिए उपयोग होता है? तो दोस्तों इससे तरल पदार्थों का आपेक्षिक घनत्व मापा जाता है। ठीक है, तरल पदार्थों का आपेक्षिक घनत्व मापा जाता है। यह प्लवन के सिद्धांत पर आधारित होता है। ठीक है दोस्तों, हाइड्रोमीटर से क्या मापते हैं? आपेक्षिक घनत्व मापते हैं। यह बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है। हाइड्रोमीटर से क्या मापते हैं? आपेक्षिक घनत्व मापते हैं। और एक होता है दोस्तों हाइग्रोमीटर, ये तो है हाइड्रोमीटर, एक होता है हाइग्रोमीटर। बस इस दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस है, इसमें ड्रो है और इसमें ग्रो है। तो एक ये तो हाइड्रोमीटर है जिससे कि जल का अपेक्षित अपेक्षिक घनत्व मापते हैं या किसी भी द्रव का, तरल का अपेक्षिक घनत्व मापते हैं। और हाइग्रोमीटर जो होता है दोस्तों, उसमें, उससे हम लोग हवा में नमी मापते हैं। ठीक है, हाइग्रोमीटर से नमी मापते हैं, हवा में कितना नमी है, और हाइड्रोमीटर से किसी भी तरल का अपेक्षिक घनत्व को मापा जाता है। और यह किस सिद्धांत पर काम करता है? तो यह प्लवन के सिद्धांत पर कार्य करता है। और आगे क्या कह रहा है? आर्किमिडीज के सिद्धांत व प्लवन के नियम के दैनिक जीवन में अनेक उदाहरण देखने को मिलते हैं। आर्किमिडीज का जो सिद्धांत दिए थे वो उन्होंने, वो उसका और प्लवन का जो नियम है, ये दोनों का उपयोग दैनिक जीवन में आपको बहुत सारे उदाहरण देखने को मिल जाएंगे। और दोस्तों इस उदाहरण से exam में बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं। जैसे पहला एग्जाम्पल है, लोहे का कागज, लोहे का जहाज पानी पर तैरता रहता है, परंतु लोहे की कील पानी में डूब जाती है। इसका क्या कारण है? तो दोस्तों इसका कारण यही है कि जहाज की विशेष बनावट होती है। ठीक है दोस्तों, जहाज की विशेष बनावट के कारण इसके द्वारा हटाए गए पानी का भार, इसके द्वारा हटाए गए पानी का भार जहाज के भार से क्या होता है, अधिक होता है। जैसे दोस्तों जहाज ऐसा रहता है, ऐसा ऊपर ऊपर आदमी रहता है, तो अंदर में जहाज क्या होता है, खोखला होता है। ठीक है, अंदर में क्या होता है, खोखला होता है। तो ये जितना पानी विस्थापित करता है, इतना जो पानी विस्थापित करता है जितना आयतन का, उस आयतन का जो भार होता है, पानी का भार, वो जहाज के भार से ज्यादा हो जाता है, इसलिए जहाज डूबता नहीं है। ठीक है दोस्तों, जहाज के भार से पानी का भार कितना हो जाता है, अधिक हो जाता है, जिसके कारण इस पर अधिक उत्प्लावन बल लगता है, वह जहाज तैरता रहता है। ठीक है, कील द्वारा हटाए गए द्रव का भार कील के स्वयं के भार से कम हो जाता है। ठीक है, फलतः कील पानी में डूब जाती है। तो दोस्तों मैंने आपको अभी बताया कि जैसे कोई वस्तु, कोई वस्तु पानी में डुबाते हैं तो उस पर एक जितना, जितना भार, जितना भार वो पानी को विस्थापित करता है, उतना ही बल जो है, उतना ही भार का बल ऊपर की तरफ कार्य करता है, उसे उत्प्लावन बल कहते हैं। और नीचे तरफ इसका भार का, वस्तु का भार नीचे तरफ लगेगा, उत्प्लावन बल ऊपर तरफ लगेगा। उत्प्लावन बल की मात्रा जो होती है, जो पा-, विस्थापित पानी के भार के बराबर होती है। ठीक है दोस्तों, तो अगर, अगर वस्तु का भार m है, ठीक है, वस्तु का, वस्तु का द्रव्यमान m है और जो पानी विस्थापित कर रहे हैं उसका भी द्रव्यमान यदि m हो, उसका भी द्रव्यमान यदि एम हो तो एम जी ऊपर लगेगा और एम जी नीचे लगेगा, यानी दोनों तरफ बराबर हो जाएगा। लेकिन दोस्तों अगर वस्तु का वस्तु का द्रव्यमान ज़्यादा हो, वस्तु का द्रव्यमान ज़्यादा हो तो ये ज़्यादा नीचे लगेगा, और पानी का द्रव्यमान कम हो तो ऊपर बल कम लगेगा, तो वस्तु क्या हो जाएगा, डूब जाएगा। और वही अगर दोस्तों पानी का भार ज़्यादा हो, यानी जितना हम पानी विस्थापित किए हैं वो अगर ज़्यादा हो तो ऊपर बल ज़्यादा लगेगा, नीचे कम लगेगा, तो वस्तु क्या है, ऊपर तैरता रहता है। वही यहाँ पे कहा गया है। फलतः कील पानी में डूब जाती है। और बी नंबर में है जीवन रक्षा पेटी यानी लाइफ बेल्ट पनडुब्बी भी इसी सिद्धांत पर कार्य करते हैं। आर्कमिडीज का सिद्धांत गैसों गै, गैसों के लिए भी सत्य है। ठीक है दोस्तों, तो आज का सेशन दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको समझ में आया होगा। आज का वीडियो आप लोगों को हेल्पफुल लगा होगा, आप लोगों के लिए जरूर हेल्पफुल हुआ होगा। तो दोस्तों अगर आपको लग रहा है कि आज का वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल है तो जरूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। और दोस्तों अगर आप मैथमेटिक्स और जीएस भी पढ़ना चाहते हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। और दोस्तों इसी के साथ फिर मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। जय हिंद, जय भारत।